यूपीएससी जो होता है ना, वो एक बच्चे का एग्ज़ाम नहीं होता, पूरी फैमिली का ही एग्ज़ाम होता है, पूरी फैमिली लग जाती है उसके अंदर। बट मुझे जहाँ तक लगता है कि कोचिंग की इतनी कोई नीड नहीं होती। अगर आपके पास थोड़ी सी गाइडेंस है, आजकल बहुत सारे यूट्यूब चैनल आ गए हैं जिसमें टॉपर्स की वीडियोस होते हैं, मैंने भी बहुत देखे स्टार्टिंग के। मेरा रूटीन फिक्स था, अगर मुझे इतने बजे उठना है तो उठना है। मैं लाइब्रेरी ज्वाइन करी हुई थी, मैंने लाइब्रेरी जाना है, खाना खाने वापस आना है, फिर लाइब्रेरी जाना है। बट मुझे बाद में रियलाइज़ हुआ कि सी सेट एक बहुत ही इंपॉर्टेंट रोल प्ले करता है और मेरे फेलियर के पीछे भी सी सेट का ही हाथ। मेरे पास डिस्ट्रैक्शन नहीं थी, मैं पूरा ध्यान सिर्फ अपने जो चुनिंदा दोस्त हैं उनसे बात करती थी। जब मैं दुखी होती थी मेरे घर वालों से बात करती थी।
Hello everyone, welcome to motivation factory, strong community of real aspirants. दोस्तों, आप लगातार देख रहे हो motivation factory चैनल पर यूपीएससी टॉपर की सीरीज चल रही है। तो आज इसी कड़ी में हमारे साथ डॉक्टर रेखा मैडम है। मैम की बात करें तो मैम का थर्ड अटैम्प्ट था ये, और पिछले दो बार उनका प्रीलिम्स क्लियर नहीं हुआ था। तो आपको प्रीलिम्स के लिए अच्छे से गाइड कर सकते हैं, जैसे कि मैं हर बार बोलते हैं, क्योंकि मैडम ने दो बार प्रीलिम्स क्लियर नहीं हुआ तो उन्होंने अपनी गलतियों को देखा होगा, क्या क्या मिस्टेक्स उनसे हो रही हैं, तो उनको वो आपको अच्छे से बता सकती हैं। और उन्होंने कोई कोचिंग का सहारा नहीं लिया। जिस तरीके से आप लोग लगातार कमेंट करते हो कि भैया हमारी कोचिंग लेने की कंडीशन नहीं है, फाइनेंशियली इतने स्ट्रॉन्ग नहीं है, क्योंकि लाखों रुपए फीस चार्ज होती है कोचिंग का, और फिर अगर मुखर्जी नगर या करोल बाग कहीं जाओगे तो वो अलग खर्चा होता है। तो ऐसे लोगों के कमेंट्स आते हैं तो उनको अच्छे से गाइड कर सकती है कि बिना कोचिंग के किस तरीके से आप तैयारी कर सकते हो। तो इस वीडियो में बने रहिए लास्ट तक। इन सारे तमाम क्वेश्चंस को हम इस वीडियो में डिस्कस करेंगे मैडम से, मैडम की जर्नी जानेंगे। अगर चैनल पर नए हो चैनल को सब्सक्राइब कर लेना। अगर आपकी कोई क्वेरीज होती है आप मुझे डायरेक्ट इंस्टाग्राम पर मैसेज कर सकते हो, इसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। तो मैडम सबसे पहले तो आपको बहुत बहुत कॉन्ग्रेचुलेसन, आप जो गोल लेकर चले थे फाइनली आपने अचीव किया, and thank you so much, आप motivation factory पर अपना समय, कीमती समय दे रहे हो। तो मैडम अपने बारे में थोड़ा बताइए ऑडियंस को, अपना थोड़ा इंट्रोडक्शन, आपका बैकग्राउंड कैसा रहा, स्टडी बैकग्राउंड और आपका फैमिली बैकग्राउंड।
Uh, मेरा नाम डॉक्टर रेखा मीना है और इस ईयर यूपीएससी सीएसई 2021 में मैंने रैंक 573 हासिल की है। uh, मेरा बैकग्राउंड बोले तो मैं राजस्थान से आती हूँ, राजस्थान में दौसा ज़िले से आती हूँ। मेरी स्कूलिंग दिल्ली से ही हुई है और कॉलेज भी मैंने मौलाना आज़ाद मेडिकल कॉलेज दिल्ली से किया है। 2018 में मेरा कॉलेज ख़त्म हुआ था और 2019 में मैं घर आई थी। उसके बाद से मैंने प्रिपरेशन शुरू की और मैंने प्रिपरेशन घर रह के ही की है, लेकिन कोरोना काल में जब मुझे लगा कि घर पे प्रिपरेशन अच्छी नहीं हो रही है, तब मैंने करोल बाग में रूम लिया था और वहीं से प्रिपरेशन करी थी। और मेरी प्रिपरेशन के अंदर काफ़ी उतार चढ़ाव जैसे हर एक यूपीएससी एस्पिरेंट के उसमें आते हैं, बट मैं इस बात की खुशी मनाती हूँ कि आज मुझे ये मौका मिला कि मैं यहाँ पे बैठ के आप सबको कुछ मोटिवेशन दे सकती हूँ।
मैडम आपकी जर्नी की अगर शुरुआत की बात करें तो यूपीएससी का आपके दिमाग में कब आया और किस तरीके से जर्नी शुरू हुई आपकी?
यूपीएससी का शुरू में तो एज सच कुछ था नहीं, क्योंकि मैंने मेडिकल साइंस से ग्रेजुएशन की है, तो मैं डॉक्टर बनने का ही सपना रखती थी हमेशा से। बस इंटर्नशिप में मेरे कुछ सीनियर्स थे जिनके थ्रू मुझे यूपीएससी के बारे में पहली बार पता चला था और तब मुझे रियलाइज़ हुआ कि अगर मैं ये करूँ तो मैं बहुत अच्छे लेवल पे जाके प्रिपरेशन कर सकती हूँ और अपना योगदान दे सकती हूँ सोसाइटी में। तो उसको चीज़ को लेकर मैंने इंटर्नशिप के बाद से ये सोचा कि मुझे यूपीएससी देना चाहिए और उसके बाद मैंने तैयारी शुरू करी।
दोस्तों वीडियो में आगे बढ़ने से पहले आप सभी लोगों की जो प्रॉब्लम है, आप हमेशा कमेंट्स करते हो, जैसा कि टॉपर्स हमेशा सजेस्ट कर रहे हैं कि आपको तैयारी शुरू करने से पहले प्रीवियस ईयर के जो क्वेश्चन पेपर है उनको देख लेना चाहिए, उनको एनालाइज कर लेना चाहिए किस तरीके के क्वेश्चन आते हैं। तो प्रीवियस ईयर के क्वेश्चन पेपर के लिए आपके दिशा पब्लिकेशन की तरफ से एक बुक है। इस बुक में आपको प्रीलिम्स के प्रीलिम्स के प्रीवियस ईयर के क्वेश्चन पेपर दिए गए हैं, मेंस के भी दिए गए हैं, साथ ही साथ आपको इसमें स्ट्रेटजी भी दी गई है। ये बुक चार पार्ट्स में है। इसमें पहले पार्ट में आपको स्ट्रेटजी और प्लानिंग किस तरीके से तैयारी करनी है, क्या क्या पढ़ना है, ये मुरनाल सर के द्वारा बताया गया है। और दूसरे पार्ट में आपको जीएस के क्वेश्चन पेपर मिल जाएंगे प्रीलिम्स के और प्रीवियस ईयर के। और तीसरे पार्ट में आपको सी सेट मिल जाएगा, सी सेट के जो क्वेश्चन पेपर है वो सॉल्व पेपर आपको मिल जाएंगे। और चौथे पार्ट में आपको ias मेन्स के जो प्रीवियस ईयर के क्वेश्चन पेपर है दो हज़ार तेरह से दो हज़ार इक्कीस तक, वो इस बुक में मिल जाएंगे। इसका प्रिंट भी काफ़ी अच्छा है, तो ये बुक आप ज़रूर मंगाएं अगर आपकी तैयारी अच्छे से करना चाहते हो, आपकी तैयारी बहुत कारगर होगा, क्योंकि पुराने जितने भी क्वेश्चन पेपर हैं वो आपको एक बुक में आपको देखने को मिल जाएंगे, तो इनको आप अच्छे से सॉल्व कर सकते हो, अच्छे से पढ़ सकते हो। तो जैसा कि टीचर्स भी सजेस्ट करते हैं, टॉपर्स भी हर वीडियो में, अगर आप हमारी कंप्लीट वीडियो देखते हो, टॉपर हमेशा सजेस्ट करता है कि आपको प्रीवियस ईयर के क्वेश्चन पेपर हमेशा पढ़ने चाहिए। तो अपनी तैयारी को स्ट्रॉन्ग बनाने के लिए, अच्छे से तैयारी करने के लिए और फर्स्ट अटेम्प्ट में क्रैक करने के लिए इस बुक को जरूर मंगाएं। इस बुक का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, लिंक पर क्लिक करें और इस बुक को परचेज करें। Thank you. आपका ऑप्शनल और मीडियम क्या रहा?
मेरा ऑप्शनल था मेडिकल साइंस और मेरा इंग्लिश मीडियम था।
ओके, अब जैसा कि आपने तैयारी शुरू कर दी लेकिन आपने कोचिंग नहीं लिया, जैसा कि अभी आप बता रहे थे, तो बिना कोचिंग के कितना मुश्किल होता है और शुरुआती गाइडेंस आपको कहाँ से मिला? और क्योंकि जब यूपीएससी की तैयारी की कोई सोचता है तो बहुत सारे डाउट्स होते हैं, बहुत सारे कन्फ्यूजन होते हैं। पहले तो ऑप्शनल का होता है कि वो ऑप्शनल कैसे चूज़ करना चाहिए और फिर कोचिंग कौन सा लेना है, तो ये सारी तमाम बातें शुरुआती दिनों के बारे में बताइए, किस तरीके से आपने अपना सेटअप जमाया सारा?
सेटअप अगर शुरुआत से देखें तो पहला क्वेश्चन आपका कि ऑप्शनल कैसे चूज़ करना था, तो मेरा ऑप्शनल मैडम मेडिकल साइंस लिया था क्योंकि मेडिकल साइंस मेरा ग्रेजुएशन सब्जेक्ट था, तो मेरे लिए चॉइस थोड़ी सी ईजी हो गई थी मेडिकल साइंस लेना। तो इसलिए मैंने क्या किया था कि इंटर्नशिप में ही मैंने मेडिकल साइंस के नोट्स बनाने शुरू कर दिए थे। और अगर कोचिंग की बात करें तो मुझे इतनी ज़रूरत महसूस नहीं हुई कोचिंग की, लेकिन एक बात है कि शायद अगर कोचिंग करते तो जल्दी सिलेक्शन हो जाता है, बट मुझे जहाँ तक लगता है कि कोचिंग की इतनी कोई नीड नहीं होती। अगर आप पास थोड़ी सी गाइडेंस है, आजकल बहुत सारे यूट्यूब चैनल आ गए हैं जिसमें टॉपर्स की वीडियोस होते हैं, मैंने भी बहुत देखे स्टार्टिंग के टाइम पे, वहाँ से आपको शुरुआत करनी चाहिए और अपना यूपीएससी सिलेबस को बेस बना के चलना चाहिए और साथ में पीवाईक्यू को पढ़ते जाना चाहिए। अगर ये दो चीज़ें आप अच्छे से कर रहे हैं तो मेरे हिसाब से इतना कुछ रोल है नहीं कोचिंग का।
अगर प्रीलिम्स की बात करें खासकर, जैसा कि आपका पिछले दो बार प्रीलिम्स नहीं हुआ, उसके बाद अभी थर्ड अटेम्प्ट में आपका सिलेक्शन हुआ है, तो उस जर्नी को बताइए, प्रीलिम्स में आपको क्या लगता है कहाँ आपकी मिस्टेक्स रह रही थी, दो बार से आपका सिलेक्शन नहीं हो रहा था, तो उसके बारे में थोड़ा बताओ।
प्रीलिम्स मैंने पहली बार जब दिया था तो मेरे कॉलेज के आने के बाद तीन महीने बाद मेरा पेपर था प्रीलिम्स का, तो वो तो मेरा प्रिपरेशन ही नहीं था, मैं ये बोलूँगी, तो वो मैं उस वजह से फेल हुई। सेकेंड टाइम पे मेरा सी सेट रहा था, तो मैं ये बोलना चाहूँगी प्रीलिम्स में खासकर जीएस पे ध्यान देते हैं, मैंने भी शुरू में बहुत ध्यान दिया था, तो मुझे लगा था कि जीएस में मेरी कमांड अच्छी हो गई है, बट मुझे बाद में रियलाइज़ हुआ कि सी सेट एक बहुत ही इंपॉर्टेंट रोल प्ले करता है और मेरे फेलियर के पीछे भी सी सेट का ही हाथ था। तो इसलिए सी सैट और जीएस दोनों को अच्छे से प्रिपरेशन करें तो प्रीलिम्स हो जाता है। इसमें दो तीन स्टेप्स होते हैं। पहला स्टेप्स होता है कि आपको बेसिक बुक्स फॉलो करनी है, जो कोई भी टॉपर बोलते हैं पाँच छः सब्जेक्ट्स हैं उनकी बेसिक बुक फॉलो करनी है। और दूसरा ये है कि आपको पी वाई क्यूज़ को करते रहना है, और जितनी आप प्रैक्टिस करेंगे उतना ही आपको रियलाइज़ होगा कि कितने आप क्वेश्चन अटैम्प्ट करेंगे तो आपके मार्क्स किससे ज़्यादा आते हैं, कट ऑफ से क्लियर होता है कि नहीं होता है, नेगेटिव कितना रहता है आपका। उसके लिए प्रैक्टिस बहुत ज़रूरी है। तो मैंने मार्केट से बस मैं उठा रही थी प्रीलिम्स के जो टेस्ट आते हैं, मॉक टेस्ट उठा के मैं घर पे ही बैठ के अपना प्रीलिम्स के टेस्ट लगाती थी और उसी से मुझे अनुभव हुआ और जिसी के थ्रू मेरा प्रीलिम्स क्लियर हुआ।
ओके, अभी आ, मैंने नेहा मैडम का इंटरव्यू किया था, तो उन्होंने एक बात बताई कि प्रीलिम्स और मेंस की तैयारी अलग अलग नहीं होती है, वो इंटीग्रेटेड करके पढ़ना पड़ता है, शुरुआत से ही करनी पड़ती है। तो आपकी किस तरीके से तैयारी रही? क्या प्रीलिम्स को पहले आप ख़त्म किया फिर मेंस पर आप आए, किस तरीके से सिलेबस को कवर किया आपने?
अ, ये बात नेहा की बिल्कुल सही है। सेकंड बार में जब मेरा सी सेट नहीं हुआ था तो मुझे ये समझ में आ गया था कि नेक्स्ट टाइम प्रीलिम्स निकाल निकाला जा सकता है, तो मैंने मेंस की तैयारी शुरू कर दी थी उस 2020 के प्रीलिम्स के बाद। और यही एक फैक्टर था कि मेरी मेंस की तैयारी शुरुआत से पूरी थी ऑलमोस्ट। मैंने वो वाले सब्जेक्ट्स जो प्रीलिम्स में नहीं होते हैं वो मैंने टेस्ट दे दिए थे, मैंने अपना ऑप्शनल कंप्लीट कर लिया था। इन सब की वजह से क्या हुआ कि 2020 के प्रीलिम्स से मुझे हेल्प हुई। तो अगर इंटीग्रेटेड प्रिपरेशन शुरू से की जाए तो वो बहुत ही अच्छी होती है। अगर मैंने भी पहले से की होती तो रिजल्ट शायद जल्दी आ जाता।
ओके, एक तो आपकी एक गलती आपकी पॉइंट आउट होगी कि आपने पहले से प्रीलिम्स और साथ में पढ़ाई नहीं करी। अगर मैं आपकी आ, कुछ और गलतियां जानना चाहूँ, जिस तरीके से हर एस्पिरेंट्स का ख्वाब होता है कि फर्स्ट अटैम्प्ट में क्लियर हो जाए, अगर फर्स्ट में वो चूक जाता है तो फिर बहुत टाइम लग जाता है, सारी चीज़ें उस तरीके से नहीं होती क्योंकि फैमिली का प्रेशर और भी सारी तमाम बातें होती हैं। तो आपको क्या लगता है कि अगर कुछ वो गलतियाँ नहीं करते आप तो आपका फर्स्ट अटैम्प्ट में क्लियर हो गया होता?
गलतियाँ तो आ, होती हैं और गलतियों के बाद ही सीखते हो। तो पहली गलती तो मेरी थी कि मैंने सी सेट को इग्नोर किया। मुझे लगता था कि मेरे पास ट्वेल्थ में मैथ्स थी तो सी सेट मेरा अच्छे से हो जाएगा, बट सी सेट सबसे पहली गलती थी। दूसरी गलती मेरी ये थी कि मैंने इंटीग्रेटेड प्रिपरेशन नहीं की, जैसे अभी बताया। और तीसरी गलती प्रीलिम्स के टाइम पे जो मैंने की थी कि मैंने शुरू में ना क्वेश्चन कम अटेम्प्ट किए थे, तो थोड़े से ज़्यादा करने चाहिए। जैसे कि मैं 85 प्लस माइनस टू में अटेम्प्ट करती थी, उतने करेंगे थोड़ा रेंज सही रहती है। तो ये मेरी प्रीलिम्स की गलती थी जो शायद मुझे नहीं करनी चाहिए थी, और जो अगर कोई करे तो ना करे तो सही रहेगा।
अभी एक बच्चे का कमेंट्स आ रहा था हमारे वीडियो में कि जैसे आपने कोचिंग नहीं लिया तो आपको वो माहौल और वो फ्रेंड सर्कल नहीं मिल पाया। अब जैसे एक बच्चे का कमेंट आ रहा था कि अगर घर पे तैयारी करता है तो वो एकदम से कट जाता है, क्योंकि फैमिली वालों को इतना नहीं पता होता, बहुत से फैमिली मेम्बर्स गाँव से होते हैं, उनके पेरेंट्स को इतना नहीं पता, तो वो किससे बात किया करे। आप इस जर्नी में आपकी तीन साल चार साल की ये जर्नी रही, तो आप किससे बात करते थे, आप मोटिवेट कैसे रहते थे इस जर्नी में?
हाँ, मतलब जो माहौल होता है उसका एक बहुत बड़ा हाथ होता है इस प्रिपरेशन में। तो स्टार्टिंग में तो क्या था कि मैं घर पे थी, लेकिन मेरे घर पे माहौल मुझे बहुत अच्छा मिला, मुझे पेरेंट्स ने बहुत सपोर्ट किया। और मैं एक बात कहना चाहूँगी कि यूपीएससी जो होता है ना, वो एक बच्चे का एग्ज़ाम नहीं होता, पूरी फैमिली का ही एग्ज़ाम होता है, पूरी फैमिली लग जाती है उसके अंदर। और मेरा अगर बातचीत रहे तो मेरे कुछ सीनियर्स थे जिनसे मैं बात करती थी, मेरे पिताजी जिनसे मैं बहुत बातें करती थी, जो मुझे हमेशा मेरा कोई परेशानी में मेरा समझते थे इस बात को, और मेरा छोटा भाई जिसने खासकर मेंस में मेरी, जब कोरोना था और मेरी तबीयत बहुत ख़राब हो गई थी उस टाइम पे, उसने खासा ध्यान रखा मेरा कि मैं टाइम पे कॉलेज पहुंचूँ, मतलब जो मेरा सेंटर था वहाँ पहुंचूँ, और टाइम पे मेरे पास मेरा एडमिट कार्ड हो, सब कुछ, मेरा बैग जमाना, सब कुछ मेरा भाई करता था। तो मेंस के टाइम पे फैमिली वालों का बहुत सपोर्ट रहा। लेकिन हाँ, एक चीज़ है कि कुछ सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म्स जैसे व्हाट्सएप, फेसबुक, इन सबसे थोड़ा दूर रह लेना चाहिए। मैंने जैसे मैं कॉलेज से आई थी, मैंने अपना नंबर बदल दिया था, मैंने अपना ये सारे प्लेटफॉर्म बंद कर दिए थे, तो अब जाके मैं वापस उन सब पे एक्टिव हुई हूँ। तो वो एक प्लस पॉइंट था बिकॉज मेरे पास डिस्ट्रैक्शन नहीं थी। मैं पूरा ध्यान सिर्फ अपने जो चुनिंदा दोस्त हैं उनसे बात करती थी, जब मैं दुखी होती थी मेरे घर वालों से बात करती थी, और वही आगे जाकर मेरे साथ रहेंगे इसीलिए।
ये जर्नी थोड़ी आपकी लंबी हो गई, तीन चार साल की हो गई, तो कभी आपको जैसे फर्स्ट बार आपका नहीं हुआ, फिर सेकंड अटेम्प्ट में आपका नहीं हुआ, तो कभी आपको ऐसा फील हुआ कि शायद ये हमारे लिए नहीं बनी यूपीएससी, या हमें छोड़ देने चाहिए, दूसरा फील्ड में कहीं जाना चाहिए, तो ऐसा कभी आपको लगा हो?
ऐसा मुझे ऐसा सच नहीं लगा, क्योंकि मेरी जो गलतियां थी वो मैंने हमेशा अगले अटेम्प्ट में सुधारने की कोशिश करी। जैसे पहले अटेम्प्ट में मैंने बताया कि मेरी तैयारी ही नहीं थी, दूसरे अटेम्प्ट में सी सेट नहीं हुआ था, तो मुझे पता था कि मुझे कहाँ काम करना है, तो अगला अटेम्प्ट फिर थोड़ा सा वो हो गया कि हाँ भाई कर सकते हैं। मुझे लगता है कि ऐसा कभी नहीं सोचना चाहिए कि यूपीएससी आपके लिए नहीं बना है, यूपीएससी आपके लिए बना है। बस आपको हमेशा अपनी गलतियों पे काम करना है। अगर आपने गलतियों पे काम नहीं किया, उसके बिना आपने अगला अटेम्प्ट दे दिया तो वो अटेम्प्ट वेस्ट होएगा। अगर आप अपनी गलती पे काम करते रहेंगे और स्कोप ऑफ इम्प्रूवमेंट ढूंढ लेंगे अपने प्रिपरेशन में, तो ये जर्नी अच्छी रहेगी और जल्दी आपको सफलता मिलेगी, आपकी जर्नी लंबी नहीं होगी।
ओके, अगर मेंस की स्पेसिफिक बात करी जाए, जैसे मेंस में आंसर राइटिंग अपना हो गया एक सेक्शन, तो आंसर राइटिंग के लिए किस तरीके से आपने तैयारी करी? आंसर राइटिंग में बहुत सारे एस्पिरेंट्स परेशान होते हैं।
आंसर राइटिंग के अंदर मेरा ऑप्शनल का आंसर राइटिंग मैंने पहले ही कर ली थी। मैंने ऑप्शनल की टेस्ट सीरीज़ ली थी ias दिल्ली इंस्टीट्यूट से, और वहीं से मैंने उसकी टेस्ट सीरीज़ करी थी। और जीएस की देखें तो मैंने विजन का टेस्ट लगाए थे, और मैं डेली आंसर राइटिंग करती थी। एक ग्रुप था, उसमें हम दोस्त थे, हम लोग उसमें डालते थे अपने आंसर कॉपीज और एक दूसरे के चेक करते थे और पी वाई क्यू देखते थे।
आजकल बहुत सारी वेबसाइट पे पी वाई क्यूज़ मिल जाते हैं ईयर वाइज सेग्रीगेटेड, उसको देख देख के मैंने प्रिपरेशन की थी। तो मिक्स था मेरा, डेली आंसर राइटिंग भी करती थी और मैं फुल लेंथ भी लिखती थी। फुल लेंथ जो था टाइम में लिखना, राइटिंग भी अच्छी होनी चाहिए, पेन कौन सा यूज़ करना है, छोटी छोटी चीज़ें हैं जिनको दिन ब दिन अगर आप इंप्रूवमेंट करते जाओगे तो तीन महीने के अंदर प्रॉपर शेड्यूल बना के आंसर राइटिंग आपको अच्छे से करनी है। और वही आंसर राइटिंग मैं कहूँगी is the backbone of mains preparation, तो वो बहुत अच्छे से करनी चाहिए।
ओके, अभी आपकी जर्नी में जिस तरीके से हम बात कर रहे हैं अभी, तो अभी बहुत इजी लग रहा है, आप जैसे बता रहे हो आपको भी बहुत इजी लग रहा है, ऐसा हुआ वैसा हुआ, लेकिन ये जर्नी चार साल, चार साल बहुत लंबा पीरियड होता है, तो इसमें स्ट्रगल तो बहुत सारे रहे होंगे और हर, हर किसी के जर्नी में होते हैं, तो उन स्ट्रगल्स को थोड़ा आप बता पाओ और फिर आपने उसको कैसे ओवरकम किया, इससे ज़रूर एस्पिरेंट्स है वो मोटिवेट होंगे।
बहुत स्ट्रगल्स होते हैं, डेली बेसिस पे होते हैं। सुबह टाइम पे उठना, रात को टाइम पे नींद आ जाए, खाना सही खाना, बीमार नहीं पड़ना, बहुत छोटी छोटी चीज़ें हैं, बट ये छोटी छोटी सी चीज़ें जो होती हैं ना डेली बेसिस पे आपको मोटिवेट करती हैं कि आप आगे करते रहो। डीमोटिवेशन मुझे लगता है कि पूरे टाइम रहता है, मोटिवेशन कभी-कभी आता है। मोटिवेशन की पीक होती है कि आज मेरा मन कर रहा है मैं बहुत ज़्यादा पढ़ लूँगी और फिर चार दिन तक मेरा मन ही नहीं कर रहा पढ़ने का। तो उस चीज़ में मेरा एक चीज़ मेरी कंटिन्यूस थी, वो था रूटीन। मेरा रूटीन फिक्स था, अगर मुझे इतने बजे उठना है तो उठना है। मैं लाइब्रेरी ज्वाइन करी हुई थी, मैंने लाइब्रेरी जाना है, खाना खाने वापस आना है, फिर लाइब्रेरी जाना है। तो रूटीन इतना फिक्स था कि उसकी वजह से मैंने कभी अ, अपनी डीमोटिवेशन को हावी नहीं होने दिया। लेकिन हाँ, कुछ दिन होते थे जिस दिन मन करता था कि बस सोते रहो, पढ़ना नहीं है ये सब। उस दिन के लिए बहुत सारी यूट्यूब वीडियोस देखती थी मैं, टॉपर्स की वीडियोस देखती थी, अपने पेरेंट्स से बात करती थी। अ, मेरे अ, रूम में एक वॉल थी, उसमें मैंने चिपका रखे थे लिख लिख के कुछ कुछ, उनको देखती थी। हर बार एक नया चिपका देती थी जिसको देख के मुझे लगता था कि मैंने ये क्यों लिखा था। एक बोर्ड बनाया हुआ था वाइट कलर का जिस पे कुछ भी लिखती थी कि फेलियर नहीं है, आपको करते रहना है, कुछ भी, मतलब अपना एक सोर्स ढूंढिए आप जिस पे आप, जिसको आप कर सको आगे। तो ये छोटी छोटी चीज़ें हैं डेली बेसिस पे जो कि आपको करते रहेंगे तो सही रहेगा।
हमारे वीडियोस टॉप जो एस्पिरेंट्स तैयारी करें बड़ी उम्मीद से देखते हैं कि टॉपर्स इस वीडियो में कुछ ऐसा बता देंगे जो हमारी जर्नी में हेल्प करेगा, तो उनके लिए अगर आप बताना चाहो कि वो शुरुआत किस तरीके से करें, क्योंकि शुरुआत में बहुत कन्फ्यूजन होता है, एक स्टार्ट कैसे लें, अगर अच्छे से स्टार्ट हो जाता है तो अ, सफलता मिलने के चांस ज़्यादा होते हैं। अगर कहीं भटक गए, कोई दूसरी बुक पढ़ ली जो पढ़ना नहीं है, तो फिर अ, जैसा कि स्ट्रगल कर रहे हैं एस्पिरेंट्स वो वहाँ तक चले जाते हैं। तो उसके लिए आप बताओ कि शुरुआत किस तरीके से होनी चाहिए, क्या स्टेप्स होने चाहिए।
स्टेप्स में सबसे पहला स्टेप होता है सिलेबस। अगर आपने सिलेबस ढंग से पढ़ा है वर्ड टू वर्ड, पहले तो उसको पढ़ना है, उसको चिपका लो अपने कमरे में दो तीन जगह जहाँ पे आप उसको देख सको। दूसरा स्टेप होता है पी वाई क्यूज़। पी वाई क्यू बहुत इंपॉर्टेंट है। मैंने इस अटैम्प्ट में पी वाई क्यू बहुत अच्छे से किए थे, प्रीलिम्स के लिए भी मेंस के लिए भी। शुरू में नहीं किए थे तो वही गलती थी, तो पी वाई क्यू बहुत अच्छे से करने हैं। और तीसरी चीज़ है बुक्स। स्टैंडर्ड बुक्स होती हैं, किसी मतलब कोई बड़ी हैवी बुक पे मत जाइए, जो स्टैंडर्ड बुक्स सब बताते हैं उसी पे जाइए। एक सब्जेक्ट के लिए एक किताब रखिए बस, वो एक ही किताब को बार बार पढ़ना है।
और अगर स्टार्टिंग करें तो आप ऐसे कर सकते हैं, जैसे कि फॉर एग्जांपल मैं पॉलिटी लेती हूँ, तो मैंने पॉलिटी की लक्ष्मीकांत उठाई, वो पूरी पढ़ी, मैंने उसको टाइम दिया एक महीना, एक महीने में मैंने पढ़ ली। उसके बाद एक महीने के बाद आखिर में आपने एक मेंस का पेपर दे दिया, पी वाई क्यू पढ़ लिए और एक मेंस का पेपर दे दिया, चाहे पाँच ही क्वेश्चन लिखो आप पॉलिटी के, और एक पॉलिटी का प्रीलिम्स भी दे दिया। तो जब आप एक सब्जेक्ट पढ़ेंगे और फिर उसी का मेंस के क्वेश्चंस भी देखेंगे, उसी के प्रीलिम्स के क्वेश्चंस भी देखेंगे, तो आपको ये समझ में आएगा कि मेंस और प्रीलिम्स का थॉट प्रोसेस कैसे बदलना है। तो उससे क्या होता है कि होलिस्टिक प्रिपरेशन हो सकती है आपकी, और आप कुछ आ, मतलब टाइम टेबल बना के एक साल के अंदर अपना प्रिपरेशन कंप्लीट कर पाएंगे। तो ये कुछ इनिशियल स्टेप्स होने चाहिए जिसको धीरे धीरे करके आप प्रिपरेशन में आगे बढ़ सकते हैं।
ओके, अगर बुक्स की बात करें, जैसे आपने लक्ष्मीकांत का नाम लिया, तो ये बुक्स बहुत मोटे होते हैं, मैं, मैं तो देख के डर जाता हूँ, इतने मोटे बुक्स कैसे पढ़ते होंगे आप लोग। तो अगर इस बुक की बात करें तो इसको कैसे पढ़ा जाता है? क्या लाइन टू लाइन मतलब पेज वाइज पूरा पढ़ना पड़ता है लक्ष्मीकांत को, कि आपके कुछ ऐसा लगता है कि इसको छोड़ सकते हैं या फिर यहाँ से स्टार्ट करें तो ईजी रहेगा, किस तरीके से आप पढ़ते थे उसको?
लक्ष्मीकांत तो एक ऐसी बुक है जो शायद पूरी ही सभी पढ़ते हैं पूरी। Uh, मेरे हिसाब से ना बुक मोटी देख के नहीं घबराना चाहिए। क्यों? क्योंकि एक सब्जेक्ट की हमें एक ही किताब पढ़नी है और कोई पढ़नी नहीं है, तो जितनी भी है उसको पढ़ना है। एक पहली रीडिंग में ऑफकोर्स आप लाइन टू लाइन पढ़ेंगे पूरा, उस टाइम पे कोई नोट्स नहीं बनाने हैं, उस टाइम पे कुछ याद करने की भी लोड नहीं लेनी है, बस ये है कि मेरे को लाइन टू लाइन पढ़ना है, मुझे समझ में आना चाहिए। एक बार जब बुक्स का कर्क समझ में आ गया कि भाई हाँ कैसे लोकसभा काम कर रही है, कैसे राज्यसभा काम कर रही है, कैसे स्टेट गवर्नमेंट काम करती है, आपको समझना है पहली रीडिंग में। दूसरी रीडिंग में आपको समझ में आ जाएगा कि ये वाले सब्जेक्ट या फिर ये वाला चैप्टर जो है वो मेरे को आता है, इस वाले मेरे को डिफ़िकल्टी होती है। तो आप फिर अपने बुक को डिवाइड कर सकते हो कि इस वाले को मैं एक बार रीडिंग मारूंगा, इस वाले को मुझे दो तीन बार मारना पड़ेगा। और आखिरी कुछ चैप्टर्स थे उसके तो मैंने शॉर्ट नोट्स बना लिए थे और मैं उन्हीं को पढ़ती थी, फिर मैंने बुक नहीं पढ़ी थी आखिरी वाली। तो बस आपको तरीके ढूंढने हैं कि कैसे किस सब चैप्टर के आप शॉर्ट नोट बनाओगे, किस चैप्टर में मैं जैसे हाईलाइट करती थी बस वही पढ़ता था। पहली रीडिंग करनी पड़ेगी, बाद में फिर वो अपने आप छोटी होती चली जाएगी।
ओके, और करंट अफेयर की बात करें, करंट अफेयर आप कहाँ से उठाते थे, कहाँ से उनके नोट्स बनाते थे, न्यूज़पेपर क्या सफिशिएंट होता है करंट अफेयर्स के लिए?
न्यूज़पेपर करंट अफेयर्स बहुत इंपॉर्टेंट है और न्यूज़पेपर सफिशिएंट होता है करंट अफेयर्स के लिए। मेरे हिसाब से करंट अफेयर के अंदर भी वही अप्रोच फॉलो करनी चाहिए जो हम जीएस में करते हैं, जो कि होता है कि एक चीज़ के लिए एक सोर्स होना चाहिए। तो न्यूज़पेपर एक सोर्स रखो। मैंने स्टार्टिंग में द हिंदू पढ़ा था और इस साल मैंने द इंडियन एक्सप्रेस पढ़ा था। दूसरा मेरा सोर्स था मंथली, तो मैं विजन की मंथली पढ़ती थी। इसमें मेरा टारगेट फिक्स होता था, जैसे कि महीने की पंद्रह तारीख को मंथली आती है, पंद्रह तारीख को आएगी, मैं उसके चार दिन के अंदर मैं मंथली कंप्लीट करने का मेरा टारगेट होता था। जैसे उन्नीस तारीख को मैंने मंथली कंप्लीट कर ली और फिर मेरा टारगेट होता था कि महीने के एंड में तीस तारीख को मैं रिवाइज़ करूँगी। तो उस महीने जो मंथली आती थी मैं उसको दो बार पढ़ लेती थी। तो न्यूज़पेपर तो आप डेली पढ़ते हो, बट न्यूज़पेपर के नोट्स बनाने का कोई नहीं बनाने चाहिए ना, उसको आप याद रख सकते हो, बट मंथली एक ऐसी चीज़ है जो आपकी रहती है साथ में। तो मैंने सोर्स जो बनाया था डेली के लिए था मेरा न्यूज़पेपर, और मंथली मैंने विजन की फॉलो करी थी करंट अफेयर्स के लिए।
ओके, और मैडम अभी लास्ट में जो भी एस्पिरेंट्स इस वीडियो को देख रहे हैं उनके लिए आपके क्या मैसेज होंगे, चाहे वो मोटिवेशनल पर्सपेक्टिव से बात करें या फिर स्ट्रेटजी पर्सपेक्टिव से, क्या आपके मैसेज होंगे?
Uh, मेरा मैसेज ये रहेगा पहला तो कि आपने एक बहुत हार्ड पेपर के लिए एंट्रेंस देने के लिए डिसाइड किया है, तो आप घबराएं नहीं बिल्कुल भी। इसमें कुछ स्टेप्स होते हैं, वो फॉलो करेंगे तो आपको सफलता ज़रूर मिलेगी। तो पहली चीज़ है आपको घबराना नहीं है। दूसरी चीज़ ये है कि सिलेबस को हमेशा ध्यान में रखिए और जब तक आप सिलेबस देखते रहेंगे तो आपकी जर्नी थोड़ी सी आपको लगेगी कि थोड़ा सा स्ट्रक्चर्ड वे में आप प्रिपरेशन कर रहे हो, ऐसा नहीं लगेगा कि कहाँ जा रहा हूँ पता नहीं है। तो आपको हमेशा एक स्ट्रक्चर वे में प्रिपरेशन करने के लिए सिलेबस को ध्यान रखना है। और तीसरी चीज़ ये है कि हमेशा अपना स्कोप ऑफ इम्प्रूवमेंट ढूंढें। जब गलती करोगे और उसको सुधारोगे तो ही इम्प्रूवमेंट होती है। आप ये मत सोचिए कि कल कर लूँगा, परसों कर लूँगा। आपको डेली पढ़ना है, आपको डेली अपनी गलतियों पे काम करना है। और ज-, अब जब आपने अपनी गलतियाँ सुधार ली सारी, तो निश्चित मुझे लगता है नेक्स्ट ईयर मैं भी आपका इंटरव्यू देख रही होंगी motivation factory पे।
Okay, thank you so much ma'am, काफ़ी अच्छा लगा आपसे बात करके।
Thank you.
I hope दोस्तों आपको भी वीडियो पसंद आया होगा। जिस तरीके से मैडम ने अपनी जर्नी को शेयर किया, अपने स्ट्रगल्स बताए और मोटिवेशन बताया, कैसे मोटिवेटेड रहते थे, स्ट्रेटजी शेयर करी, बुक्स के बारे में बताया, ये तमाम बातें जानकर आपको बहुत अच्छा लगा होगा, बहुत कुछ सीखने को मिला होगा। ऐसी वीडियोस देखने के लिए आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हो। अगर आपके कोई पर्सनल क्वेरीज होते हैं, आपको जानना चाहते हो तो हमें डायरेक्ट Instagram पर मैसेज कर सकते हो, उसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। यहाँ तक वीडियो देखने के लिए thank you so much, bye bye and take care.